दोस्तों दो वर्ड आपके सामने हैं B-E-S-I-D-E beside and B-E-S-I-D-E-S besides spelling बिल्कुल सेम है सिरफ extra S लगा है और इस S की वज़े से देखो कितना फर्क आ गया beside का मतलब है के बगल में और इसका मतलब है के अत्रिक्त इसमें और डिटेर में हम बात करेंगे इस वीडियो में जानेंगे इसका पूरा मतलब दोनों के बीच में क्या फर्क है और दोनों के करेंगे कुछ sentences जिससे क्या होगा आपको topic हो जाएगा बिल्कुल clear so hey guys मेरा नम है प्रिंस जावन और आप देख रहे हैं you are English इस ट्विटर सब्सक्राइब कर ले और हमारे वीडियो को लाइक कर ले आपके लाइक से हमें मिलता है बहुत जादा motivation so guys हम बात करें beside की तो beside का मतलब है के बगल में बगल में मतलब की आपके side में तो हम बात करें next to मतलब आगे बोल दो आप example में देखो the bakery is beside the pharmacy यह जो bakery है यह किसके बगल में है एक pharmacy के बगल में यह pharmacy होगी और यह bakery होगी तो हमने बोल दिया bakery is beside the pharmacy ठीक है कि जो यह bakery है वह pharmacy मलब दोइयों के दुकान उसकी बगल में sit beside me मेरे साथ मेरे बगल में बैठो मेरे साथ बैठो ठीक है मलब मेरे बगल में बैठो तो क्या होगा sit beside मेरा दोस्त उसकी बगल में उसकी सथ या उसके साथ खड़ा है कुछ भी है स्प्रीर को शॉटी को उसने बोल दिया कि वह जो है लड़की वो अपनी sister की बगल में जब खड़ी होती है तो वो छोटी लगती है ठीक है, अबने बोल दिया she seems short beside her sister अब ये है, ये अपनी sister के बगल में क्या लगती है छोटी लगती है she seems short beside her sister so ये है beside बगल में इसके साथ चलते हैं, दूसरे beside पे उसमें सिर्फ extra S लगा है लेकिन इसका उलब है in addition to, के अलावा के अलावा इसके बाद हमने उपर पराद पहले के अतिरिक्त रमन speaks six languages besides English रमन छे language और बोल लेता है English के अलावा ठीक next sentence there was no one in the room beside Tom and Mary Mary और Tom के अलावा उस कमरे में कोई भी नहीं था besides लगा ना besides कमरे में लब क्या है के अतिरिक्त क्या अलावा next sentence हमारे पास है he has no friends d-i गया f-r-i-e-n-d-s he has no friends beside me उसका मेरे अलावा कोई भी दोस्त नहीं है he has no friends besides me मेरे अलावा उसका कोई भी दोस्त नहीं है beside the rain we experience the heavy winds बारिश के अलावा या बारिश के अतिरिक्त हमने भारी तुफान भी experience किया अनुभा उगरा तो beside का बलब है के अलावा या के अतिरिक्त जिसके आपने sentences अभी देखे उसके sentences भी आपने देखे दोनों में अगर कहीं भी कोई confusion रही है या कोई आपको doubt तो हमारे comment section में हम से जरूर question कीजिएगा हम आपको उसका reply करेंगे ये video देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया subscribe करें हमारे channel को और भी videos देखने के लिए और एक बार हमारे channel पर visit भी करें वहाँ पर आपको और भी बहुत सारी interesting video मिल जाएंगी तब तक के लिए